जय श्री कृष्णा। तो आज आपको हम देवशयनी एकादशी यानी कि जिस दिन विष्णु जी सोते हैं उस दिन के बारे में कुछ बताते हैं और पूरी कथा आपको बताएंगे क्या है कथा, तो आप पूरा देखिए और क्या महत्व है इस कथे का। देवशयनी एकादशी का महत्व। ब्रह्म वैवर्त पुराण में देवशयनी एकादशी की विशेष महात्म्य वर्णन किया गया है। इस व्रत से प्राणी की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती है। यह एकादशी आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की एकादशी, जिसे योगिनी एकादशी कहते हैं, उसके बाद आती है, जिसे हरिशयनी एकादशी या पद्मा एकादशी भी कहा जाता है। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को ही देवशयनी एकादशी कहा जाता है। इसी एकादशी से चतुर्मास का आरंभ हो जाता है। इस अवधि में कोई भी शुभ कार्य जैसे विवाह आदि नहीं किया जाता। मान्यता है कि इस दिन से भगवान श्री हरि विष्णु क्षीर सागर में शयन करते हैं और फिर चार माह बाद उन्हें उठाया जाता है। उस दिन को देव देवोत्थान एकादशी कहा जाता है। इस बीच के अंतराल को ही चतुर्मास कहा जाता है। देवशयनी एकादशी को देवशयनी महा एकादशी, थौली एकादशी, तेलुगु में हरि देवशयनी, पद्मनाभा शयनी तथा प्रबोधिनी एकादशी भी कहा जाता है। तो आइए आपको इनसे जुड़ी कथाएं आपको बताते हैं कि क्या कथा है। देवशयनी ekadshi vrat katha. धर्मराज युधिष्ठिर ने कहा, हे केशव, आषाढ़ शुक्ल एकादशी का क्या नाम है? इस व्रत के करने से विधि करने की विधि क्या है और किस देवता का पूजन किया जाता है? श्री कृष्ण कहने लगे कि युधिष्ठिर, जिस कथा को ब्रह्मा जी ने नारद जी को कहा था वही मैं तुमसे कहता हूँ। एक बार देवश्री नारद जी ने ब्रह्मा जी से इस एकादशी के विषय में जानने की उत्सुकता प्रकट की। तब ब्रह्मा जी ने उन्हों उन्हें बताया, सतयुग में मानधाता नामक एक चक्रवर्ती सम्राट राज्य करते थे। उनके राज्य में प्रजा बहुत सुखी थे, किंतु भविष्य में क्या हो जाए यह कोई नहीं जानता। अतः वे भी इस बात से अनभिज्ञ थे कि उनके राज्य में भी शीघ्र अकाल पड़ने वाला है, क्योंकि उस राज्य में तीन वर्ष तक बारिश नहीं हुई, जिसके वजह से अकाल पड़ गए। उनके राज्य में पूरे तीन वर्ष तक वर्षा न होने के कारण भयंकर अकाल पड़ा। इस अकाल से चारों चारों ओर त्राही त्राही मच गया। धर्म पक्ष के यज्ञ, हवन, पिंडदान, कथा, व्रत आदि में कमी हो गई। जब मुसीबत पड़ी तो धार्मिक कार्यों में प्राणी की रुचि कहाँ रह जाती है। प्रजा ने राजा के पास जाकर अपनी वेदना की दुहाई दी। राजा तो स्थिति को लेकर पहले से ही दुखी थे। वे सोचने लगे कि आखिर मैंने ऐसा कौन सा पाप कर्म किया है जिसका दंड मुझे इस रूप में मिल रहा है। फिर इस कष्ट से मुक्ति पाने का कोई साधन करने के उद्देश्य से राजा सेना को लेकर जंगल की ओर चल दिए।
वहां विचरण करते करते एक दिन वे ब्रह्मा जी के पुत्र अंगिरा ऋषि के आश्रम में पहुंचे और उन्होंने साष्टांग प्रणाम किया। ऋषिवर ने आशीर्वाद आशीर्वाचनोपरांत कुशल क्षेम पूछा। फिर जंगल में विचरने पर वह अपने आश्रम में आने का प्रयोजन जानना चाहा। तब राजा ने हाथ जोड़कर कहा, महात्मन, सभी प्रकार के धर्म का पालन करता हुआ भी मैं अपने राज्य में धुर दुर्भिक्ष का दृश्य देख रहा हूँ। आखिर किस कारण से ऐसा हो रहा है? कृपया इसका साधन करें। यह सुनकर महर्षि अंगिरा ने, हे राजन, सब युगों से उत्तम यह सतयुग है। इसमें छोटे इसमें धर्म अपने चारों चरणों में व्याप्त रहता है। ब्राह्मण के अतिरिक्त किसी अन्य जाति को तप करने का अधिकार नहीं है, जबकि आपके राज्य में एक शूद्र तपस्या कर रहा है। यही कारण है कि आपके राज्य में वर्षा नहीं हो रही है। जब तक वह काल को प्राप्त नहीं होगा तब तक यह दुर्भिक्ष शांत नहीं होगा। दुर्भिक्ष की शांति उसे मारने से ही संभव है। किंतु राजा का हृदय एक निरपराध शूद्र तपस्वी का शमन करने को तैयार नहीं हुआ। उन्होंने कहा, हे देव, मैं उस निरपराध को मार दूं, यह बात मेरे मन स्वीकार नहीं कर रहा। कृपा करके आप कोई और उपाय बताएं। महर्षि अंगिरा ने बताया, आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष एकादशी की एकादशी का व्रत करें। इस व्रत के प्रभाव से अवश्य ही वर्षा होगी। राजा अपने राज्य की राजधानी लौट आए और चारों वर्णों सहित पद्मा एकादशी का विधि पूर्वक व्रत किया। व्रत के प्रभाव से उनके राज्य में मूसलाधार बारिश और पूरा राज्य धन धान्य से परिपूर्ण हो गया। ब्रह्मवैवर्त पुराण में देनी एकादशी के विशेष महात्म्य का वर्णन किया गया है। इस व्रत से प्राणी की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती है। जय श्री कृष्णा। इस एकादशी से जुड़ी एक और पौराणिक कथा जो मैं आपको बताता हूँ। देवशयनी एकादशी व्रत कथा। वामन पुराण के मुताबिक असुरों के राजा कहे जाने वाले बलि ने जब अपने बल और पराक्रम से तीनों लोकों पर अधिकार जमा लिया था, तब इंद्र देवता घबराकर भगवान विष्णु के पास मदद मांगने पहुंचे। भगवान विष्णु ने को मदद करने के लिए वामन अवतार धारण किया था। भगवान विष्णु वामन अवतार में राजा बलि से भिक्षा मांगने पहुंचे और बलि से तीन पग भूमि मांगी। पहले और दूसरे पग में भगवान भगवान ने धरती और आकाश को नाप लिया। अब तीसरा पग रखने के लिए कुछ बचा ही नहीं था, तो राजा बलि ने कहा कि तीसरा पग उनके सिर पर रख दे, किंतु भगवान ने तीसरा पग राजा बलि के ऊपर रखा और देवताओं की समस्याओं का निवारण हो कर दिया। इसी के साथ विष्णु राजा बलि के दान धर्म से प्रसन्न होकर उन्हें वर मांगने को कहा। बलि ने उनसे पाताल में बसने की का वर मांगा और इस तरह बलि की इच्छा भगवान विष्णु ने पूरी की।
इच्छा पूर्ति के लिए भगवान को पाताल जाना पड़ा। भगवान विष्णु के पाताल जाने के बाद सभी देवतागण और माता लक्ष्मी परेशान हो गई। अपने पति भगवान विष्णु को वापस लाने के लिए माता लक्ष्मी गरीब स्त्री बनकर राजा बलि के पास पहुंची और उन्हें अपना भाई बनाकर राखी बांध दी और बदले में भगवान विष्णु को पाताल लोक से वापस ले जाने का वचन ले लिया। तो आप मैंने पूरी कथा बताई। तो बोलिए जय श्री कृष्णा, जय श्री नारायण। और इसकी पारण सुबह गंगा जल तुलसी के पत्ते से किया जाता है और दान आप कर सकते हैं अपने अनुसार, अन्न या जो भी आपको दान करना हो। जय श्री कृष्ण।